Subscribe करें ग्लोबल चक्र न्यूज़ चैनल को और लेटेस्ट न्यूज अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं।
मां सावित्री ज्योतिष अनुसंधान केंद्र द्वारा प्रतिवर्ष की तरह आयोजित कालसर्प दोष एवं ग्रहशांति पूजा का आयोजन इस वर्ष आगामी सोमवार पांच अगस्त को होने जा रहा है। मुंबई कुर्ला पश्चिम के हलाव पुल स्थित मसरानी लेन के गौरी शंकर मंदिर में होने वाले इस पूजा में हजारों लोगों के शामिल होने की संभावना व्यक्त की जा रही है, क्योंकि कई वर्षों बाद ऐसा योग आया है कि सोमवार के दिन कालसर्प दोष एवं ग्रहशांति पूजा की जाएगी, जिससे पूजा करने वालों को अच्छे फल प्राप्त होंगे। ऐसी जानकारी एक विशेष मुलाकात में यह पूजा करवाने वाले विश्व प्रसिद्ध ज्योतिर्विद डॉक्टर पंडित बालकृष्ण मिश्र ने दी।
हमारी माँ सावित्री ज्योतिष अनुसंधान केंद्र जो है, ये इस वर्ष चौदहवें वर्ष काल सर्प दोष एवं ग्रह शांति यज्ञ कराने जा रही है। और संयोग कितना अच्छा है कि चौदहवें वर्ष श्रावण महीने की शुक्ल पक्ष की नागपंचमी तिथि को सोमवार दिन आ रहा है और ये पाँच तारीख को यह कार्यक्रम किया जाएगा। इस कार्यक्रम में बहुत दूर दूर से लोग भी आते हैं और इस कार्यक्रम में शामिल होने से पहले जो यजमान के रूप में होते हैं उनको पंजीकरण भी कराना पड़ता है और अन्य लोग भी देखने के लिए बहुत लोग आते हैं, बहुत दूर दूर से लोग भी आते हैं। और यह कार्यक्रम बहुत ही वैदिक विधि के माध्यम से, काशी के वैदिक विधि के माध्यम से यह संपन्न कराया जाता है।
सर अगर बात करेंगे, जैसे आपने कहा कि बहुत दिनों बाद ऐसा योग आ रहा है, क्या विशेष होता है इसमें, कितना फलित होता है, क्या फायदा होता है ये पूजा कराने से इस दिन जो दिन आ रहा है आपने कहा, और इस इस पूजा का कितना महत्व होता है जीवन में लोगों के?
ये इस वर्ष संयोग इतना अच्छा बनाया है कि हर महीने के स्वामी निर्धारित रहते हैं। श्रावण महीने के स्वामी शिव जी हैं और सप्ताह में शिव जी का दिन सोमवार माना जाता है। संयोग इतना अच्छा है कि नाग पंचमी के दिन नाग शिव जी के आभूषण कहे जाते हैं सोमवार से चंद्रमा ग्रह का द्योतक माना जाता है। सोमवार माने चंद्रमा ग्रह का द्योतक माना जाता है। चंद्रमा समुद्र मंथन से निकल करके शंकर जी के सिर पर स्थिर है और उस दिन नक्षत्रों का भी बहुत अच्छा संजोग बना है। यह संजोग 125 वर्ष के बाद में आया है। इस नागपंचमी के दिन यदि यह पूजा जो भी जिस भी विधि से कराया जाए वह पूजा पूर्ण फलदायी भी माना जाता है। काल सर्प दोष एवं ग्रह शांति यज्ञ राहु और केतु के अंतर्गत सारे ग्रह विद्यमान होते हैं, तभी यह दोष बनता है। इन्हीं दोष को दूर करने के लिए है काल सर्प योग, माने राहु का अधिदेवता काल होता है और केतु का अधिदेवता सर्प होता है। तो ग्रहों के, ग्रहों को पूर्णतः संतुष्ट करने के लिए उनके अधिदेवता एवं प्रत्यधिदेवता का पूजन करना आवश्यक माना जाता है। इसीलिए यह काल सर्प योग किया जाता है। अब रही बात ये कि इस पूजा में और सोने में सुहागा मिलाने की विधि को हम स्वीकार किए हैं, इसके साथ में ग्रह शांति भी किए हैं। ग्रह शांति करने से भी व्यक्ति के जीवन में पूर्णतः लाभ प्राप्त होता है।
कैमरामैन रोशन गायकवाड़ के साथ संध्या श्रीवास्तवा, ग्लोबल चक्र मुंबई।
Subscribe करें ग्लोबल चक्र न्यूज़ चैनल को और लेटेस्ट न्यूज अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं।